Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने नीट का admit card release कर दिया है। तो इस Video में हम ये देखेंगे कि किस प्रकार से admit card हमें download करना है, उसके साथ कौन-कौन से पेज download करने हैं, क्या उसमें फिल करना है, अंडरटेकिंग कैसे फिल करेंगे और इसके बाद में इसके साथ में क्या-क्या हम एग्जाम सेंटर में आइटम लेके जा सकते हैं admit card के साथ में। तो इस Video में हम इस विषय पर चर्चा करेंगे। तो जिन बच्चों ने पिछली बार एग्जाम दिया था, पिछली बार यानी neet 2020 का एग्जाम दिया था, तो सारे रूल एंड रेगुलेशन 2020 की तरह ही हैं, फिर भी मैं आपको एक बार यहाँ बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम NTA की वेबसाइट पर visit करेंगे, नीट की वेबसाइट पर। तो इस प्रकार का इंटरफेस हमें शो होगा। तो download admit card link one पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, application number, date of birth, इसके बाद में जो सिक्योरिटी पिन है ये इंटर करके सबमिट करेंगे तो हमारे पास में एक अंडरटेकिंग फॉर्म आएगा। इसमें हमें तीन ऑप्शन में यस और नो करना है। अगर हम किसी कोविड पेशेंट के क्लोज कांटेक्ट में रहे हैं तो यस करना है, अदरवाइज नो कर दें। आपको अगर फीवर रहा है तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। या फिर आप एग्ज़ाम सेंटर से एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंचने से पहले इन इन सिटियों में visit किए हैं तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। तो इस प्रकार से इसमें यस और नो तीन जगह फिल करके उसके बाद आपने सबमिट करना है। तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, लिखा हुआ आएगा undertaking submitted successfully. Download admit card पर क्लिक करना है आपने। तो जैसे ही Download admit card पर क्लिक करेंगे, एक बार फिर Download admit card का ऑप्शन ऊपर ही ऊपर मिलेगा, उस पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार से ये admit card हमें शो होगा और download भी हो जाएगा। तो एक बार इसमें देख लेते हैं। सबसे पहले ये चार पेज का है, चार या पांच पेज का है। किसी किसी प्रिंटर से अगर उसमें पीडीएफ सेट नहीं है तो पांच पेज में भी आ जाता है, अदरवाइज ये चार पेज में आता है। तो इसमें सबसे पहले पेज में आपके पार्टिकुलर्स होंगे, आपकी डिटेल्स होगी, पर्सनल डिटेल्स होंगी, roll number, candidate name, photo होगी राइट साइड में। तो इस प्रकार से डिटेल होगी। और उसके बाद में इसमें टेस्ट डिटेल्स होगी कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है कौन सा मीडियम है, डेट ऑफ एग्जामिनेशन 12 सितंबर लिखी है इसमें। इसके बाद में इससे नीचे reporting oblique entry time at centre लिखा है। तो ये किसी का 11 बजे है, किसी का 12 बजे है। इसमें लास्ट में गेट क्लोजिंग टाइम सेंटर लिखा है, ये एक बज के तीस मिनट पर है। तो जो स्टूडेंट स्टूडेंट्स को रिपोर्टिंग और एंट्री टाइम पर पहुंचना है, अगर वो किसी कारणवश नहीं पहुंच पाते हैं तो आपको एटलीस्ट 1:30 PM तक तो पहुंच ही जाना है। उसके बाद गेट क्लोज हो जाएगा, उसके बाद कोई एंट्री नहीं दी जाएगी।
इसके बाद में जो टेस्ट का टाइमिंग है वो दो बजे से पाँच बजे तक है और ये यहाँ पर आपकी टेस्ट सेंटर नंबर है, टेस्ट सेंटर नेम है, टेस्ट सेंटर एड्रेस है। तो इस प्रकार से आप इसको एक बार चेक कर लें। इसी के नीचे सेल्फ डिक्लेरेशन यानी अंडरटेकिंग है इसमें। तो अंडरटेकिंग में आपको ये इसको फिल करना है। अगर आप इससे इफेक्टिव हैं तो इसमें यस और नो टिक का निशान कर दें, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दें आप। तो इसमें सबसे फर्स्ट में तो यही है कि मैं अंडरटेकिंग के बारे में लिखा है। दूसरा नंबर पर आपको इसमें अगर फीवर है, कफ है, तो ये बॉडी एच है, इस प्रकार से है तो इस पर टिक कर दें, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दें। दो नंबर पर अगर किसी आप कोविड नाइन्टीन पेशेंट से आप उसके क्लोज कांटेक्ट में रहे हैं, क्लोज कांटेक्ट का मतलब है कि उससे एक मीटर की कम दूरी पर और पंद्रह मिनट से ज़्यादा रहे हैं तो इस पर टिक कर दें, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दें। सी नंबर पर अगर किसी पर्सन के आप क्लोज कांटेक्ट में नहीं आए हैं और क्वारंटाइन नहीं हुए हैं तो आप इस पर टिक कर दें। इसमें आप सी पॉइंट को अच्छी तरह से समझें। अगर किसी के क्लोज आप कांटेक्ट में नहीं आए हैं और क्वारंटीन नहीं रहे हैं तो आप इसको टिक कर देना है। अगर रहे हैं तो छोड़ देना है, अगर नहीं रहे हैं तो इस पर टिक कर देना है। और फिर एग्जाम सेंटर पर पहुंचने से पहले कौन-कौन से सिटी में आपने विजिट किया है ये यहाँ पर आप नाम लिख दें। इसके बाद में इसके बाद में आपने यहाँ पर पेरेंट्स के सिग्नेचर करवा लेने हैं। पेरेंट्स के सिग्नेचर करवाने के बाद में लेफ्ट साइड में कैंडिडेट का फ़ोटो लगाना है, वही फ़ोटो लगाना है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल करते समय अपलोड किया था, वही यहाँ पर पेस्ट करना है। इसके बाद में सेंटर वाले कॉलम में आपने लेफ्ट थंब इम्प्रेस करना है, ये एग्जामिनर के सामने वहीं एग्जाम हॉल में ही करना है और कैंडिडेट के सिग्नेचर भी वहीं करने हैं आपने। इसके बाद में इससे नीचे पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ आपने पेस्ट करना है, बड़ा फोटोग्राफ जो आपने पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ अपलोड किया था वो फोटोग्राफ यहाँ पेस्ट कर दें। अगर नहीं किया है तो आपका जो पासपोर्ट साइज़ का फोटो है उससे बनवा ले बड़ा फोटोग्राफ। इस प्रकार से ये डिटेल आएगी इसमें। इसके बाद में यहाँ पर आपने साइन करने हैं। इसके बाद इससे नीचे ये दो पेज में होगा आपका, एक में अंडरटेकिंग होगा, एक में admit card की डिटेल होगी। एग्जाम सेंटर पे आपको ये दो पेज ही रिक्वायरमेंट है, इन्हीं दो पेज की रिक्वायरमेंट है। बाद में इंस्ट्रक्शंस वगैरह का आप प्रिंट नहीं लेना चाहिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके बाद में इसमें इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं कि आपको एग्जाम सेंटर में admit card लेकर जाना है, उस पर पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ लगानी है जहाँ पर जगह है। उसके बाद में पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटोग्राफ भी लेकर लगाकर लेकर जानी है आपने। इसके बाद में इसमें इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, ये एक बार आप पढ़ लें। इसमें ये दिया गया है कि आपको एंट्री टाइम या रिपोर्टिंग टाइम पर पहुंचना होगा तो कोविड नाइन्टीन को देखते हुए ये एंट्री टाइम बनाया गया है। इसमें इसमें सेकंड नंबर पर लिखा है कि जो डेट क्लोजिंग टाइम है, यानी कि one and thirty P M का है, उस तक आपको पहुंचना ही है। अगर आप रिपोर्टिंग टाइम से लेट हो जाते हैं तो एक बज के तीस मिनट के बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। एटलीस्ट एक बज के तीस मिनट तक आप एग्ज़ाम सेंटर पर ज़रूर पहुंच जाएं। इसके बाद में इसमें आगे लिखा है कि इसमें जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको वहाँ समय समय पर बता दिए जाएंगे इसमें। इसके बाद में आप इस पर जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो इसमें आप एक बार पढ़ सकते हैं पूरा। इसमें एडवाइजरी भी दी गई है और इसमें आपको एग्ज़ाम हॉल में क्या-क्या लेकर जाना है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो सबसे पहले एग्ज़ाम सेंटर पर आपको admit card लेकर जाना है, यानी कि जो आपका admit card download होगा ये आ, वैसे इसमें आपको दो पेज की ही रिक्वायरमेंट है। तो ये आपको admit card लेके जाना है अंडरटेकिंग के साथ में, जिसमें पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ बना हो। एक आपको पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ लेकर जाना है, वहाँ पर आपको अटेंडेंस सीट पर चिपकाना है। इसके बाद आप एक पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है लेके जाना, लेकिन आप अगर ले जाना चाहते हैं तो वो वाटर बॉटल ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। उसके बाद में आपने एडिशनल फोटोग्राफ लेकर ही जाने हैं, जो वहाँ पर एक लेके जाना है, जो अटेंडेंस सीट पर चिपकाना है वो मैं बता ही चुका हूँ। सी नंबर पर इसमें लिखा है पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र, ये आपको लेकर ही जाना है। 50 एम एल का पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र लेके जाना है इसमें। इसके बाद में admit card लेके जाना है अंडरटेकिंग के साथ में, जिसपे पासपोर्ट साइज का या पोस्ट पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ लगा हो, ये आपको पेज नंबर टू पर लगा हुआ हो वो लेकर जाना है इसमें। इसके बाद में आप सेंटर पर पहुंचने से पहले अंडरटेकिंग जो आपके हाथ से लिखा हुआ वो अंडरटेकिंग का जो अभी परफॉर्म आया था वो आपको लेकर जाना है इसमें। इसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे एग्जाम के दिन। तो ये इसमें कंडीशन है। फिर इसमें नीचे एडवाइजरी भी दी गई है, तो ये एडवाइजरी आप इसमें पढ़ लें, एग्ज़ाम सेंटर रिलेटेड है। एग्ज़ाम सेंटर में आपको किस प्रकार से एंट्री होगी तो ये इसमें है। इसके बाद में रफ वर्क के लिए आपको कोई भी पेपर नहीं लेके जाना है। रफ वर्क आप टेस्ट बुकलेट के पीछे साइड में स्पेस दिया हुआ होता है, तो वहाँ पर आप रफ वर्क कर सकते हैं। इसके अलावा पेन भी ले जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, पेन वहाँ पर आपको मिलेगा। बाकी कौन कौन से आइटम लेके जाने हैं, इसके अलावा कौन कौन से नहीं ले जा सकते, ये मैं वीडियो बना चुका हूँ। इसमें आपको जो आइटम लेके जाना है वो लास्ट में आपको समराइज करा देता हूँ। सबसे पहले आपको admit card लेके जाना है अंडरटेकिंग के साथ में, जिसपे पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ लगा हो और उस पर पासपोर्ट साइज़ का भी फोटोग्राफ लगा हो। उसके बाद में admit card के बाद आपको एक आईडी प्रूफ लेके जाना है, वैलिड आईडी प्रूफ लेके जाना है। हाँ, तो उसमें आईडी प्रूफ में आपका पासपोर्ट भी हो सकता है, आधार कार्ड भी हो सकता है, ट्वेल्थ का admit card भी हो सकता है, राशन कार्ड भी हो सकता है, बैंक की पासबुक भी हो सकती है, उस पर आपका फ़ोटो लगा हो आईडी पर। तो ये आपको लेकर जाना है ओरिजिनल आईडी प्रूफ। इसके बाद में आप ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हैं और एक सैनिटाइज़र 50 एमएल की बोतल आपको लेकर जानी है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। एक पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटो जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय अपलोड की थी वो आपको लेकर जानी है। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं लेके जाना है। और ड्रेस कोड में ऑलरेडी मैं पहले बता चुका हूँ कि आपको लॉन्ग स्लीव का कोई भी आइटम नहीं पहनना है और इसमें जो शूज़ हैं वो परमिटेड नहीं है NTA की तरफ से। तो इस प्रकार से आप ये admit card download कर लें, अपने एग्ज़ाम सेंटर को अच्छी तरह से सर्च कर लें और टाइम से एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंच जाएं और अच्छी तरह एग्ज़ाम देके आप NEET 21 क्रैक करें। मेरा यही उम्मीद और आशा के साथ आपसे यही कहना है कि आप बिना टेंशन के स्टडी करते हुए ये admit card download करके सही टाइम पर एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंच के सही समय पर एग्ज़ाम दें। धन्यवाद।